और वोलिटिन की शुरुवात इस वक्ती सबसे बड़ी अपडेट के साथ करेंगे भारत के भारी दबाओ के बाद आखिरकार केनेडा सरकार एक्शन पर मजबूर हो गई है आपको बताएं कि खालिस्तान समर्थकों पर एक्शन की शुरुवात कर दी गई है केनेडा सुचास पर आखिरकार पर अखिरकार ने खालिस्तान समर्थकों पर एक्शन शुरू कर दिया गया है केनेडा परशासन ने खालिस्तानियों को बैनर हटाने के लिए काया और इसी ख़बर बरौज़्ाद जानकारी के अमरूब करनेंगे हमारे सायोगी अमित पांडे भी चुड़ अमित ये तो महस शुरुवात भर है अभी बदलाव और देखना बाकिए अलगावादी आतंतियों के समर्तक जादी निकालते समर्तर निकालते सब भारत विरोधी बाते कहते ते और जम कर चाहे पोस्टर ते चाहे वोटिंग से इनको सोचल मीडिया पर वाइरल किया जाता था तो अब वहां के सानी प्रशासन ने आदेश जिया इन विवादास पर को हटाएं और इससे साफ तार पर जोड़ा जा सकता है कि ये चीज़े भारत के हितों को नुक्तान पहुचा रहे थी और अब भारत के हितों पर जो आवाज उठाई है भारत ने तो कनाड़ा के प्रशासन के कान पर अब कुछ न कुछ जूद जरूर रहें तो खालस्तानि को होडिंग हटाने के लिए कहा गया है ये बड़ी जानकारी इस वक्त है लेकिन एक और बड़ी खबर इससे जुड़ी आपको बता दे कि कैनाड़ा में खालस्तानी आतंकी हरदीब सिंग निजर की हत्या के बाद भारत कैनाड़ा के रिष्टों में करवाहट चरम पर है औ दूसरे देशों में रह रहे भगोडे खालस्तानी की संपत्ती भारत में जब्त होगी इन आतंकियों पर आरोप है कि वो विदेश में बैठक कर भारत के खलाफ एंटी इंडिया प्रोपगेंडा चला रहे हमारे सेयोगी अमत लगातार हमारे साथ बने है अमित आतंकियों पर एक्शन लिस्त तयार है आगे क्या होने वाला है? यही बड़ी वज़ा है कि अब समपत्या करने का लगातार ऑक्शन भी जारी है